Hello friends, welcome to my channel. तो चलिए आज देखेंगे बिहार स्पेशल बिहार बजट से कुछ क्वेश्चंस जो आपको आने वाले सिक्सटी नाइन्थ bpsc के लिए उपयोगी साबित होगा। तो हमारा जो अभी सीरीज चल रहा था रोज़ क्वेश्चंस, आज तो करंट अफेयर्स रहता था ना संडे को, और प्रत्येक दिन आपका यानी कि अलग अलग subject history, political science, geography, economics, science से संबंधित क्वेश्चन प्रत्येक दिन आता था। वो अभी फ़िलहाल पोस्टपोन्ड किया जाता है और bpsc sixty ninth exam तक bpsc से रिलेटेड कुछ करंट अफेयर्स और बिहार से संबंधित कुछ स्पेशल्स जीके का वीडियो आ सकता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन। लेकिन यदि वीडियो बेहतर है तो आप इसको क्या है ज़रूर सर्कुलेट करें अपने ग्रुप में। ठीक है, तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में बिहार बजट अनुमान क्या है। तो बिहार बजट अनुमान क्या है, ये आप यहाँ पे दो लाख इकसठ हज़ार आठ सौ पचासी दशमलव चार जीरो करोड़। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है, किस अवधि तक बिहार राजस्व अधिशेष अर्जित करता रहा है। किस अवधि तक बिहार, यानी किस अवधि से किस अवधि तक इसको कर सकते हैं एक तरह से। तो ये आंसर होगा ऑप्शन सी, दो हज़ार चार पाँच से दो हज़ार अठारह उन्नीस के बीच जो है बिहार राजस्व अधिशेष अर्जित करता रहा है। बीच में कोरोना आया तो अधिशेष घटा था, यानी कि अधिशेष नहीं हुआ। आगे देखते हैं, वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में कितने करोड़ रुपए का राजस्व अधिशेष होने का अनुमान है। यानी कि अब दो हज़ार तेईस चौबीस में भी अधिशेष होने का अनुमान है राजस्व में, वो कितना है। तो सारा ऑप्शन लगभग एक ही, यानी चार ही लेटर को आगे पीछे करके बनाया गया है। और इस प्रकार का क्वेश्चंस जब सेट किया जाता है तो आप जानते हुए भी वहाँ पे कंफ्यूज होते हैं। तो ध्यान देना, ये आंसर है four four seven nine crore. ठीक है, four four seven nine crore. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में राजकोषीय घाटा को सकल राज्य घरेलू उत्पाद के अनुपात में कितना प्रतिशत अनुमानित किया गया है। तो ध्यान देना है कि ये अनुमानित किया गया है दो दशमलव नौ आठ प्रतिशत। ठीक है, दो दशमलव नौ आठ प्रतिशत, यानी पिछले बार का जो राजस्व घाटा ये था। ठीक है, थोड़ा ये ध्यान देना है, पिछले जो बाईस तेईस का फाइनेंशियल ईयर था दो हज़ार बाईस तेईस का जो फाइनेंशियल ईयर था उसमें इतना था, तीन दशमलव चार सात प्रतिशत था। ठीक है, इस बार जो है कितना रखा गया है, ऑप्शन बी, ठीक है, दो दशमलव नौ आठ प्रतिशत अनुमानित किया गया है कि राजस्व घाटा इतना के आसपास आएगा। चलिए अगला देखते हैं। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में ब्याज भुगतान का कुल राजस्व प्राप्ति में हिस्सा कितना है? ठीक है, ब्याज भुगतान का कुल राजस्व प्राप्ति में हिस्सा कितना है, तो ये ध्यान देना है कि आंसर हो जाएगा आठ दशमलव छः चार प्रतिशत। एक चीज़ और ध्यान देना है, पीछे वाला तो ऐसे नहीं बजट में पूछता है, लेकिन ये हो गया आपका कितना दो हज़ार तेईस चौबीस का, ये हो गया बाईस तेईस का, और ये हो गया इक्कीस बाईस का। ठीक है, यानी ये तीन सालों का आपका क्या हो गया, ब्याज भुगतान का कुल राजस्व प्राप्ति में हिस्सा कितना है वो प्रतिशत, लेकिन अभी का फिलहाल ये ऑप्शन सी है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में राज्य सरकार की प्राप्तियां कितने होने का अनुमान है? तो प्राप्तियां वो तो बजट तैयार किया गया था, ये आने वाला जो राशि है वो है दो लाख बासठ हज़ार जीरो आठ फाइव दशमलव चार जीरो करोड़, ऑप्शन सी। ये है वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में राज्य सरकार की प्राप्तियां कितने होने का अनुमान है, तो दो लाख बासठ हज़ार जीरो आठ पाँच दशमलव चार, ठीक है, दो लाख बासठ हज़ार पचासी दशमलव चार जीरो करोड़, ऑप्शन सी। चलिए अगला देखते हैं। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में राजस्व प्राप्तियां कितने होने का अनुमान है? ठीक है, वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में राजस्व प्राप्तियां कितने होने का अनुमान है, तो ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दो लाख बारह हज़ार तीन सौ छब्बीस दशमलव नौ सात करोड़ रुपये, ऑप्शन ए। वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में कुल प्राप्तियों में राजस्व प्राप्तियों का हिस्सा कितना रहा? ठीक है, बीते हुए जो दो हज़ार बाईस तेईस है उसमें कुल प्राप्तियों में राजस्व प्राप्तियों का हिस्सा कितना रहा था, तो ये ऑप्शन बी इक्यासी दशमलव जीरो एक प्रतिशत। लेकिन अनुमान कितना लगाया गया था? अनुमान लगाया गया था कि ये बेरासी दशमलव छः नौ प्रतिशत रहेगा। ठीक है, लेकिन हुआ कितना, इतना, ऑप्शन बी। चलिए अगला देखते हैं। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस की कुल राजस्व प्राप्तियों में कर राजस्व का हिस्सा कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है, तो ऑप्शन डी। ठीक है, ये कितना प्रतिशत है, सात दस सात नहीं seventy one point seven nine प्रतिशत, ऑप्शन डी। चलिए अगला देखते हैं। थोड़ा सा ये देखते हैं, ये तो यहाँ पे हमने सेट कर दिया, लेकिन इस क्वेश्चन से रिलेटेड तो नहीं है, लेकिन ये इम्पोर्टेंट हो सकता है। क्या है, बिहार की कुल प्राप्तियां की प्रवृत्ति प्रतिशत में क्या है, तो ध्यान देना है कि यहाँ से चलते हैं। ठीक है, थोड़ा कलर आपको डिफरेंट लग रहा है। केंद्र सरकार से सहायता अनुदान, तो केंद्र सरकार से सहायता अनुदान जो है बीस प्रतिशत, लोक ऋण हाँ ठीक है, लोक ऋण कितना है? उन्नीस प्रतिशत। ऋणों की वसूली कितना है? तो यहाँ पे जीरो प्रतिशत। केंद्रीय करों में राज्य का अंश कितना है? उनचालीस प्रतिशत। और राज्य सरकार का कर राजस्व, राज्य सरकार की कर राजस्व कितना है? उन्नीस प्रतिशत। और राज्य का कर, राज्य का कर भिन्न राजस्व, राज्य का कर भिन्न राजस्व कितना है? तीन प्रतिशत। चलिए अगला देखते हैं। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस का बजट पिछले वित्तीय वर्ष के बजट से कितने प्रतिशत अधिक है? पिछले वर्ष जितना था, ठीक है, ये ध्यान रखना था थोड़ा सा इसमें कि उसको डिस्क्रिप्शन में कर सकते थे, फिलहाल किए नहीं हैं। तो यहाँ पे यही है कि पिछले वर्ष से अभी का जो बजट दो हज़ार तेईस चौबीस का है वो दस दशमलव क्या है एक आठ प्रतिशत है। ठीक है, बाकी जो आपको लग रहा है और भी इसमें डेटा हम याद रख सकते हैं उसको आप ठीक है रखिए। कर राजस्व व्यय कितना होना है? सेवेंटी नाइन दशमलव तीन सात प्रतिशत। और पूंजीगत व्यय कितना है? बीस दशमलव छः तीन प्रतिशत। चलिए आगे देखते हैं। किस मद पर सबसे अधिक व्यय रखा गया है? तो सामाजिक सेवाएं, ठीक है, सामाजिक सेवाएं में सबसे अधिक व्यय रखा गया है। इसको और डिटेल से देख लेते हैं हम यहाँ पे। तो क्षेत्रवार व्यय संरचना क्या है? तो सबसे अधिक जो है सामाजिक सेवाओं पे, उसके बाद है सामान्य सेवाओं पे, थोड़ा आप छोटा भी दिख रहा होगा, उसके बाद है आर्थिक सेवाओं पे चौबीस प्रतिशत, उसके बाद है लोक ऋण पे नौ प्रतिशत खर्च किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे सहायता एवं अनुदान के लिए जीरो प्रतिशत है, ऋण एवं पे पेशगियाँ के लिए जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत, ठीक है। ये वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट के अनुसार। चलिए आगे देखते हैं। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए कुल बकाया ऋण को सकल राज्य घरेलू उत्पाद के कितने प्रतिशत की सीमा में रखना है? ध्यान देना है कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए कुल बकाया ऋण को सकल राज्य घरेलू उत्पाद के कितने प्रतिशत की सीमा में रखना है, तो ये आंसर हो जाएगा सैंतीस दशमलव आठ एक प्रतिशत, सैंतीस दशमलव आठ एक प्रतिशत। लेकिन केंद्र सरकार ने कितना निर्धारित किया है? चालीस दशमलव चार प्रतिशत। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में कुल लोक ऋण कितने करोड़ रुपए का अनुमान लगाया गया है? तो लोक ऋण जो है ये आंसर होगा ऑप्शन सी उनचास हज़ार तीन सौ छब्बीस दशमलव पाँच तीन करोड़ रुपए। ठीक है, वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में कुल लोक ऋण कितने करोड़ रुपए का अनुमान लगाया गया है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए bihar budget दो हज़ार तेईस चौबीस में राज्य सरकार द्वारा कौन सी प्राथमिकता निर्धारित की गई है? तो यु, युवा एवं रोजगार, हरित विकास, शहरी विकास, इनमें से सभी। और भी पॉइंट है उसको देखते हैं आगे। तो और है क्या? युवा एवं रोजगार, अनवरत महिला सशक्तिकरण, अल्पसंख्यक कल्याण, पुलिस बल का सुदृढ़ीकरण एवं आधुनिकीकरण, कृषि एवं ग्रामीण विकास, हरित विकास और आधारभूत संरचना एवं औद्योगिक विकास और शहरी विकास। तो ये सब कुछ महत्वपूर्ण प्राथमिकताएं दो हज़ार तेईस चौबीस में बिहार बजट में हैं। चलिए आगे देखते हैं। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में सात निश्चय दो के अंतर्गत कुल कितने करोड़ रुपए का उपबंध किया गया है? तो आंसर ऑप्शन सी होगा पाँच हज़ार करोड़। ठीक है, अगला देखते हैं। कल सात निश्चय दो निम्नलिखित में से कौन सा शामिल नहीं है? सात निश्चय दो में, ठीक है, हमें कौन सा शामिल नहीं है? तो युवा शक्ति, बिहार की प्रगति, सशक्त महिला, सक्षम महिला, सुलभ संपर्कता और हर घर नल का जल। तो ये जो है फर्स्ट वाले में था, ये तीनों जो है सात निश्चय दो में है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है ना, आगे देखते हैं यहाँ पे। तो सात निश्चय दो में कौन कौन सा है और सात निश्चय वन, ये दोनों जरूर देखना है, हमेशा क्वेश्चन इस पर बनाया जाता है। तो सात निश्चय योजना दो में क्या है? युवा शक्ति बिहार को प्रगति, सशक्त महिला, सक्षम महिला, हर खेत तक पानी, स्वच्छ गांव समृद्ध गांव, स्वच्छ शहर विकसित शहर, कनेक्टिविटी होगी और आसान, वही सुलभ संपर्कता की बात हो रहा है, सबके लिए स्वास्थ्य सुविधा। ठीक है, तो ये टोटल जो हो गया सात निश्चय दो में है। तो निश्चय वन में क्या क्या था? तो आर्थिक हल युवाओं को बल योजना, आरक्षित रोजगार महिलाओं का अधिकार, दूसरा हर घर बिजली लगातार, हर घर नल का जल, ये आपको डी में था। ठीक है, घर तक पक्की गली नलियाँ और शौचालय निर्माण, घर का सम्मान और अवसर बढ़े आगे बढ़े, ये था सात निश्चय वन में। तो आगे और है उद्यमिता विकास हेतु अनुदान प्रोत्साहन, राज्य के युवाओं के बीच उद्यमिता स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में कितने करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है? तो ये आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी पाँच सौ पचास करोड़ रुपए, ऑप्शन सी। यहाँ है कि उद्यमिता विकास हेतु अनुदान या प्रोत्साहन योजना में राज्य के युवाओं के बीच उद्यमिता या स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना के तहत दो हज़ार अस्सी युवाओं का मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति उद्यमी योजना के तहत, फिर है कि दो हज़ार सैंतालीस युवाओं का इसमें उल्टा पुल्टा हो गया क्या? ठीक है, दो सौ सैंतालीस युवाओं का एवं मुख्यमंत्री अति पिछड़ा वर्ग उद्यमी योजना के तहत, अच्छा ठीक है, यहाँ से देख सकते हैं दो हज़ार बाईस तेईस में मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना के तहत बीस सौ अस्सी युवाओं का मुख्यमंत्री अनुसूचित जनजाति, ठीक है, यहीं तक छोड़ने फिर छोड़ते हैं। फिर है अनुसूचित जनजाति उद्यमी योजना के तहत बीस सौ सैंतालीस युवा का और मुख्यमंत्री अति पिछड़ा वर्ग उद्यमी योजना में ये दो हज़ार बीस युवाओं का औपबंधिक रूप से चयन किया गया था। करा इस हेतु वर्ष इसमें दो हज़ार तेईस चौबीस में कितना करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया? तो पाँच सौ पचास करोड़ रुपए का। चलिए आगे देखते हैं। उच्चतर शिक्षा हेतु प्रेरित करने के लिए स्नातक उत्तीर्ण होने पर महिलाओं को कितने रुपए आर्थिक सहायता दी जाती है? तो आंसर होगा कितना? पचास हज़ार, ठीक है, और इंटर पे पच्चीस हज़ार। आगे ध्यान रखना है, तो यहाँ पे है बहुत सारा टर्म, सशक्त महिला सक्षम महिला, मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना राज्य की महिलाओं के बीच स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना लागू किया गया है। वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में इस योजना के अंतर्गत दो हज़ार बीस महिलाओं का औपबंधिक रूप से चयन किया गया है। इस योजना हेतु वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में कितना है? अढ़ाई सौ करोड़ रुपये का प्रावधान किया गया है। बीच में ये पॉइंट है कि उच्चतर शिक्षा हेतु महिलाओं को प्रोत्साहन जब दिया जा रहा है तो इसमें टर्म है कि उच्चतर शिक्षा हेतु प्रेरित करने के लिए इंटर उत्तीर्ण होने पर अविवाहित महिलाओं को पच्चीस हज़ार रुपये तथा स्नातक उत्तीर्ण होने पर महिलाओं को पचास हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाती है। अगले वित्तीय वर्ष में छः लाख महिलाओं को लाभान्वित करने का लक्ष्य है। वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में इसमें छः सौ करोड़ का बजट तैयार किया गया है। कर क्षेत्रीय प्रशासन में आरक्षण के रूप में अनुरूप महिलाओं की भागीदारी क्षेत्रीय प्रशासन में क्या है? तो यहाँ है यथा पुलिस थाना, प्रखंड, अनुमंडल एवं जिला स्तरीय कार्यालय में आरक्षण के अनुरूप महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए सभी विभागों द्वारा कार्रवाई की जा रही है। आगे है वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार केंद्रीय करों में राज्य का अंश कितना है? वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार केंद्रीय करों में राज्य का अंश कितना है? तो आंसर होगा ऑप्शन सी उनचालीस दशमलव दो जीरो प्रतिशत, ऑप्शन सी। यहाँ देख सकते हैं कुछ रुपये कहाँ से आता है राज्य सरकार के लिए। थोड़ा सा ये छोटा दिख रहा होगा, हम बोल देते हैं। करा राज्य सरकार की कर राजस्व राज्य सरकार के कर राजस्व कितना है? अठारह दशमलव नौ छः, ठीक है, अठारह दशमलव नौ छः प्रतिशत। फिर है राज्य का कर भिन्न राजस्व, राज्य का कर भिन्न राजस्व जो है दो दशमलव चार आठ प्रतिशत है। केंद्र सरकार के सहायता से अनुदान जो मिलता है वो बीस दशमलव तीन सात प्रतिशत है। और लो, लोक ऋण कितना है? अठारह दशमलव दो आठ दो प्रतिशत, ठीक है। और ऋणों की वसूली जब होता है तो वहाँ पे कितना प्राप्त होता है? जीरो दशमलव जीरो दशमलव एक छः प्रतिशत, ठीक है। और इधर है केंद्रीय करों में राज्य का अंश, जो क्वेश्चन था हमारा वो है उन्नीस उनचालीस दशमलव दो जीरो प्रतिशत। तो रुपया कहाँ से आता है ये पॉइंट। आगे देखते हैं, वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार बिहार राज्य का लोक ऋण में कितना खर्च होता है। अब खर्च होने वाले क्वेश्चन में है कि ये ऑप्शन नौ नौ प्रतिशत खर्च होता है। थोड़ा सा देख लेते हैं यहाँ पे कि रुपया कहाँ जाता है। पहला है लोक ऋण में नौ प्रतिशत, इधर है ऋण और पेशगिया में जीरो दशमलव सात प्रतिशत, सामान्य सेवाएं में कितना है अट्ठाईस दशमलव तीन प्रतिशत, और सामाजिक सेवाएं में कितना है अड़तीस दशमलव एक चार प्रतिशत, आर्थिक सेवाओं में कितना है चौबीस दशमलव जीरो एक प्रतिशत, और सहायता अनुदान और अंशदान में है जीरो दशमलव जीरो वन प्रतिशत। तो बजट से कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ हमने सेलेक्ट किया। तो अगले दिन कुछ अलग वीडियो रहेगा, लेकिन अभी वो शेड्यूल को थोड़ा सा रोक दिए, ठीक है। तो।